नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। पिछले वीडियो में सेकंड पेपर कक्षा 6 से 8 अध्यापन पात्रता के लिए CTET 2022 की जो परीक्षा होने वाली है उसका सिलेबस बताया गया था। इस वीडियो में फर्स्ट पेपर जो कि फर्स्ट शिफ्ट में होता है, मॉर्निंग में होता है, कक्षा 1 से 5 अध्यापन पात्रता हेतु CTET 2022 का जो सिलेबस है वो आपको बताया जा रहा है। तो सिलेबस क्या है, कैसे करें पढ़ाई, क्या करें पढ़ाई, यह इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो ऑब्वियस है कि सिलेबस में जो है वही आपको पढ़ना है, उसी के अनुसार तैयारी करना है। तो चलिए देखते हैं कि इसके सिलेबस में है क्या। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ इंफॉर्मेशन बुलेटिन CTET 2022 के लिए जो उपलब्ध है वहाँ से सिलेबस प्राप्त किया गया है। आप भी उस लिंक में जाकर उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यह है आपके सामने CTET दो दिसंबर 2022 का structure and content of syllabus. Paper one के लिए पहले बताया जा रहा है, पेपर टू के लिए ऑलरेडी बताया जा चुका है, पिछले वीडियो को जाकर देख लीजिए। तो पेपर वन जो कि कक्षा 1 से 5 अध्यापन पात्रता हेतु होता है, बिल्कुल CGTET में जिस तरह से होता है उसी तरह से CTET में भी। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो सिलेबस का पहला भाग है तो उसमें बाल विकास शिक्षा शास्त्र से कुल 30 क्वेश्चन 30 नंबर के पूछे जाते हैं। अब ये बाल विकास शिक्षा शास्त्र जो भाग है इसके अंतर्गत उपभाग तो वो है ए नंबर और इसी तरह बी और सी ऐसा दिया है। तो देख लेते हैं, ए में है child development primary school child, तो बाल विकास प्राथमिक स्तर के बच्चों का, वहाँ से कुल 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसके भी कुछ बिंदु हैं जिसके आधार पर प्रश्न पूछे जाएंगे। अब आगे देखते हैं भाग एक का बी। तो भाग एक का बी देखते हैं। ए हमने देखा कॉन्सेप्ट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन, मतलब यहाँ पे समावेशी शिक्षा और विशेष आवश्यकता वाले बच्चों से संबंधित पाँच पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे भाग बी में। अब भाग सी देख लेते हैं, भाग एक का भाग सी, यहाँ पे लर्निंग एंड पेडागॉजी मतलब सीखना और शिक्षण शास्त्र से संबंधित 10 क्वेश्चन आएंगे और उसके अंतर्गत भी आप देख सकते हैं कि बिंदुवार दिया हुआ है कि क्या-क्या टॉपिक जो है आपको पढ़ना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिलेबस का भाग एक खत्म हुआ, अब भाग दो शुरू होता है लैंग्वेज वन, ठीक है, और भाग तीन में होगा लैंग्वेज टू, यानी कि भाषा एक भाषा दो। अगर आप हिंदी माध्यम वाले हैं तो आप भाषा एक में हिंदी चुनेंगे और भाषा दो में अंग्रेजी या संस्कृत। तो अगर आपने भाषा एक में हिंदी चुना है तो उसके अंतर्गत यहाँ पे देख सकते हैं दो भाग है, ए और बी। ए में है लैंग्वेज कंप्रहेंशन और बी में है पेडागोजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट। अगर आपने हिंदी चुना है तो हिंदी से संबंधित कंप्रहेंशन प्रश्न पंद्रह पूछे जाएंगे और हिंदी से संबंधित, हिंदी भाषा शिक्षण से संबंधित शिक्षण शास्त्र के प्रश्न पंद्रह पूछे जाएंगे। इस तरह से कुल तीस प्रश्न भाषा एक से पूछे जाएंगे। और अगर आपने भाषा दो अंग्रेजी चुना है तो बिल्कुल इसी तरह से भाषा दो के लिए भी वो इंग्लिश का कंप्रहेंशन संबंधित प्रश्न और अंग्रेजी शिक्षण शास्त्र से संबंधित पंद्रह प्रश्न, इस तरह से भाषा दो के भी तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। और अगर अंग्रेजी के जगह संस्कृत चुना है तब भी यही होगा, संस्कृत के कंप्रहेंशन के पंद्रह प्रश्न और संस्कृत शिक्षण शास्त्र से संबंधित पंद्रह प्रश्न, इस तरह से होंगे तीस प्रश्न। अब अगला देखते हैं सिलेबस का भाग चार। भाग दो और भाग तीन भाषा एक और भाषा दो से संबंधित है, बिल्कुल सेम है, सिर्फ प्रश्नों का स्तर अलग-अलग होगा। तो भाग दो हो गया, ये भाग तीन हो गया। अब हम देखते हैं भाग चार। तो कक्षा एक से पाँच के लिए गणित के जो प्रश्न हैं वो सभी के लिए अनिवार्य हैं और यह जो है कक्षा एक से दसवीं तक का जितना गणित पढ़ते हैं, दसवीं स्तर तक का गणित होता है। तो आप देख सकते हैं भाग चार, सिलेबस का भाग चार जो है वो है MATHEMATICS यानी कि गणित, जिसमें आपको देख सकते हैं तीस क्वेश्चन जो हैं पूछे जाते हैं तीस नंबर के। जियोमेट्री मतलब ज्यामिति है, आकार है, आकृति है, है ना, और संख्या है, घटाना जोड़ना है, गुना भाग है, मापन है, वजन है, समय है, आयतन है, है ना, और संख्या है, संख्या संबंधी वो सांख्यिकी और पैटर्न से संबंधित प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है, और मनी। और भाग बी में है पंद्रह क्वेश्चन गणित शिक्षण शास्त्र से संबंधित, जिसके बिंदु यहाँ दिए हुए हैं, जिसके आधार पे आप तैयारी कर सकते हैं। तो गणित में पंद्रह जो प्रश्न है सामान्य गणित के होंगे, जोड़ना घटाना गुना भाग दसवीं स्तर तक का, उससे कठिन नहीं पूछेगा। और पंद्रह क्वेश्चन जो है वो गणित शिक्षण शास्त्र के होंगे शुद्ध, ठीक है। तो पूरा गणित नहीं होगा, पंद्रह क्वेश्चन आपके गणित शिक्षण शास्त्र से होगा जो आप डी एड बी एड में पढ़ते हैं।
इसके बाद है अगला सिलेबस का जो अगला भाग है वो है भाग पाँच, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ यानी कि पर्यावरण अध्ययन। तो ये भाग पाँच है और सिलेबस का आखिरी भाग है। तो यहाँ से भी तीस क्वेश्चंस तीस नंबर के पूछे जाते हैं। टोटल 150 क्वेश्चंस 150 नंबर के हो जाते हैं और इसमें माइनस मार्किंग, ऋणात्मक मूल्यांकन नहीं होता है, इसलिए सभी प्रश्नों को अटेम्प्ट करना चाहिए। अब इन्वायरमेंटल स्टडीज़ में भी आप देख सकते हैं कि भाग ए में, मतलब सिलेबस के भाग पाँच के उपभाग ए और उपभाग बी को आप देख सकते हैं। तो पंद्रह क्वेश्चंस जो हैं वो हैं सामान्य पर्यावरण से संबंधित, जिसमें फैमिली मतलब परिवार और तो मित्र और भोजन, फिर आश्रय, पानी, यात्रा और करंट अफेयर से संबंधित आसपास की सामान्य जानकारी। और जो बाकी के पंद्रह क्वेश्चन हैं वो शुद्ध होंगे पर्यावरण शिक्षण शास्त्र से, जो कि डी एड बी एड में हम पढ़ते हैं। ठीक है, तो चाहे पर्यावरण हो, चाहे गणित हो, चाहे हिंदी हो, चाहे अंग्रेजी हो, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन जो हैं वो शिक्षण शास्त्र से रिलेटेड होते हैं, जो कि डी एड बी एड वाले विद्यार्थी पढ़ते हैं। और बाकी पंद्रह क्वेश्चन सामान्य होते हैं जो अन्य एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं, जैसे गणित के प्रश्न अन्य एग्जाम में जिस तरह से पूछे जाते हैं वैसे हो जाएंगे, या पर्यावरण के अन्य एग्जाम में जैसे पूछे जाते हैं, हिंदी के अन्य एग्जाम में जैसे पूछे जाते हैं वैसे। तो पंद्रह पंद्रह तो सभी शिक्षण शास्त्र के ही प्रश्न हैं और बाल विकास तो पूरा शिक्षण शास्त्र से ही संबंधित होगा। तो दोस्तों ये है, इस तरह से आपका ये पूरा सिलेबस है और फिलहाल ये अंग्रेजी में ही डाउनलोडेड है, हिंदी में इसका लिंक नहीं मिल पाया है। अगर आपको पता है तो ना कमेंट बॉक्स में लिंक टाइप कीजिए या फिर टेलीग्राम में जुड़ जाइए और वहाँ बताइए। वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को लाल कलर, कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दिखेगा उसको ऑन करके नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद।